नमस्कार किसान साथियों, Kisan ka sathi यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। ये वाटर टैंक पर जो हमारी खेत में डिग्गी बनाते हैं उस पर ये दूसरी वीडियो, एक वीडियो मैंने पहले भी डाल रखी है। तो इसमें मैं जो हमारा चिनाई का काम है वो स्टार्ट हो गया है, लगभग आधे तक पहुँच गया है तीन दीवारों पर। तो जो ये देख रहे हो आप किसान साथियों, आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। आप डिग्गी बना रहे हो, ये काडा हरियाणा की स्कीम है, काडा डिपार्टमेंट की, उसके तहत जो सत्तर परसेंट सब्सिडी अगर आप ग्रुप में बना रहे हो तो पचासी परसेंट सब्सिडी उसके तहत जो जो पक्की डिग्गी हमें कर रहे हैं। तो इसको एक तो जो ईंट लगाने का तरीका होता है और ये दूसरा जो कागज़ होता है, ये इसकी क्वालिटी हमें ठीक लेनी होती है। ये आप ये जो मैं कागज़ लेके हूँ एक सौ तीस रुपये किलो है और डेढ़ सौ एम एम का है, डेढ़ सौ माइक्रोन का है। तो ये एक सौ तीस रुपये किलो है और ये सौ बाई नब्बे की इसका साइज़ और इसके अंदर इसका एक सौ पैंसठ किलो कागज़ लगभग लगेगा। तो इससे आप ये लगभग अच्छे में है और इससे थोड़ा बहुत और भी अच्छा ले सकते हो आप। तो इसके अंदर क्या होता है, एक तो किसान साथियों जो आप लेते हो इसके अंदर जो जोड़ लगते हैं, एक तो लंबाई ज़्यादा लेनी चाहिए, कम से कम जोड़ आए इसके अंदर आपके कागज़ के अंदर जो आप लगाते हो वो उसका आपको ध्यान रखना है। लंबाई आप ज़्यादा लें जितनी भी हो सके उतनी। इसकी तीस फुट ऐसे चौड़ाई है और एक सौ तीस चालीस फुट के समथिंग, एक सौ बीस तीस फुट के समथिंग इसकी लंबाई है। तो इसमें जोड़ कम आते हैं। जोड़ के टाइम में आपको एक फेविकोल होता है और एक ऊपर टेप होती है। फेविकोल पर जोड़ आपको आधा फुट या एक फुट चढ़ाकर उसको टेप कर दिया जाता है। तो आपको जोड़ लगाते समय एक चीज़ का ध्यान रखना है किसान साथियों, जो आपको कपड़े से पूंछ लेना, जो कागज़ है साफ़ कर लेना, उस पर मिट्टी नहीं होनी चाहिए। मिट्टी होने से उसकी जो पकड़ है वो कम हो जाती है। तो इन बातों का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। तो एक एक जो ये जो आप चिनाई कर रहे हैं, एक तो सीधी ईंट लगाते हैं, ये आप देख रहे हो लहरिया टाइप इसको बोलते हैं, ट्रैक्टर टाइप। इसके अंदर जो जोड़ है वो दब जाते हैं, यह जो चिनाई है वो अच्छी रहती है। तो इसके अंदर अगर आप ये चीज़ों का ध्यान रख लें, एक ये जो हमारा टैंक होता है, डिग्गी होती है, तो इसके जो नीचे से लेकर तली से लेकर ऊपर का हिस्सा होता है छः सात फुट आधा हिस्सा होता है, उस पर जो पानी का दबाव होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। हम जब डिग्गी को भरते हैं तो नीचे के हिस्से हिस्से पर दबाव बहुत ज़्यादा आता है। तो आपने ये ध्यान ज़रूर रखना है कि नीचे की जो मिट्टी है वो कैसी है। भी जो मिट्टी है वो पोली नहीं रहनी चाहिए, उसके अंदर थोत नहीं होनी चाहिए। अगर उसके अंदर आप मिट्टी पोली रहती है तो जो दो दबाव पड़ेगा उससे आपकी जो डिग्गी है वो उसका बैठने की संभावना रहती है। तो इसलिए आपको जो नीचे का हिस्सा उसे दुर्मत से या किसी तरह से उसको अच्छी तरह से जमा लेना है। तो इन बातों का छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना ज़रूरी होता है। और ये इसकी जो कागज़ के ऊपर जो मसाला डालकर जो पाँच एक क्रेशर और सीमेंट के अंदर तैंतालीस क्रेट सीमेंट का हम इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि मजबूती अच्छी रहे। तो ये कंप्लीट होने के बाद कितना खर्चा आएगा, उसके अंदर क्या क्या बातें हैं तो ये किसान साथियों मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। तो इसके हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, आगे पूरी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि आपको आगे मैं जो वीडियो डालूँ उस पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।